आज का सवाल देखते हैं। आज का जो सवाल है ये मुझसे बहुत बार पूछा जा चुका है, बहुत बार इसके ऊपर मैं बोल भी चुका हूँ। फिर से वही सवाल लेते हैं। आ, यहाँ पे मुझे सवाल पूछा गया है, I don't have enough topic to talk with girls about, यानी मेरे पास टॉपिक्स नहीं है कि मैं लड़कियों से क्या बात करूँ, लड़कियों को किस तरह की बातें पसंद आती है। मैं बात करते करते बोर हो चुका हूँ, मेरे पास ज़्यादा टॉपिक नहीं है, मैं ज़्यादातर टॉपिक से बात कर चुका हूँ, मैं सब कुछ तो बता चुका हूँ, अब मैं क्या बात करूँ। ठीक है, आपका आज का ये सवाल ले लेते हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हम सभी social networking site site use करते हैं या हम जब कभी किसी लड़की से मिलते हैं तो बातें ही बातों का सिलसिला ही ऐसा होता है कि जो हमें एक नए रिलेशन तक को जोड़ती है। हमारे बातें ही है कि हमें बताता है कि हमें इस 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 इंसान से रिश्ता रखना है या नहीं। हम उनके बातों से पता लगा सकते हैं या जान लेते हैं क्या इनके बातों में अपनापन है या हमें धोखा तो नहीं देगा। तो लड़कियों से बातें करते समय आपको कुछ अलग बॉडी लैंग्वेज और कुछ अलग टोन या अलग कन्वर्सेशन स्टाइल से बात करना होगा। लड़कियों से बहुत नरमी से बात करनी चाहिए। आप जब लड़कियों से बात करते हैं तो आपका टोनिंग सॉफ्ट होना चाहिए। बाय द वे, मैं आपके सामने कुछ टॉपिक्स लेकर आया हूँ, आप इस इन सारे टॉपिक्स पर बात कर सकते हैं। ऐसे मेरे पास टॉपिक्स तो बहुत सारे हैं, आ, आप इन टॉपिक्स को सीधे सीधे भी बात कर सकते हैं या कैसे भी किसी भी लड़की पर काम करेगा, आप किसी भी लड़की से ऐसा बात कर सकते हैं या एक फ्रेंडली माहौल बना सकते हैं। तो टॉपिक्स में सबसे पहला है, आप लड़की से पूछ सकते हैं what do you think about love, यानी आप क्या सोचते हो उनके प्यार कैसा है, प्यार के बारे में। मैं जो टॉपिक्स बता रहा हूँ आपको सीधे सीधे ऐसा नहीं बोलना है। आप सिचुएशन या कंडीशन देखकर आप उस पर बातों का सिलसिला अच्छा करके जितना अच्छा कर सकते हैं उतना अच्छी बात है। आप बातों का सिलसिला अच्छे से लेकर चले जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कुछ भी बात करेंगे तो आपका टोन अगर अच्छा है तो सब कुछ चलेगा। जैसे टॉपिक से what do you think about love, आप किसी भी लड़की से पूछ सकते हो यार आप प्यार के बारे में क्या सोचती हो, प्यार कैसा होना चाहिए, बहुत सारे आपको रिप्लाईस आएंगे। और ये जो टॉपिक है आपको कंटिन्यूसली नहीं बोलना चाहिए, आपको उसका भी सजेशन लेना चाहिए कि आप प्यार के बारे में क्या सोचती हो। जैसे कि उसने बोला हाँ प्यार बहुत अच्छा है, तो आप उसके बाद बोले क्यों अच्छा है, आप कोई बॉयफ्रेंड्स है या रह चुका है, आप अपने गर्लफ्रेंड्स के बारे में बता सकते हो या आप बता सकते हो कि मेरे मेरे फ्रेंड्स भी है, मैं फ्रेंड्स से प्यार करता हूँ, अपने माता पिता से प्यार करता हूँ। ये एक डिस्क्राइब यानी कि कम्प्लीटली एक ही टॉपिक में आप बहुत सारी बातें कर सकते हो, ऐसा नहीं है। सो टॉपिक्स उतना इम्पोर्टेंस नहीं है, फिर भी ये जो टॉपिक्स मैं आपको बता सक बता रहा हूँ आपके लिए ये पूरे पाँच छः सालों तक काम कर सकता है कोई, ठीक है। तो इसके बाद बात का टॉपिक है, सबसे पहले मैंने आपको बताया था what do you think about love, what your favourite band name और म्यूजिशियन। जैसे म्यूज़िक सभी को पसंद होते हैं तो आप उनसे पूछ सकते हो कि आपको कौन सा म्यूज़िक पसंद है। जैसे आजकल बहुत सारे गाने हैं तो गाने बहुत सारे गाने हैं तो आपको बोलना चाहिए आपको कौन से गाने पसंद है या आपको कौन सा सिंगर पसंद है। तो ये बातों का अलग सिलसिला पता चल जाएगा आपको और अच्छे से बात कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि लड़कियों से वही बात करनी चाहिए जिस जिस बात पर लड़कियों को मज़ा आए, जिस बात पर लड़की बात करना चाहती है। तो आप रैंडमली अलग अलग टॉपिक्स में उससे बात कर सक करके उनके इंटरेस्ट के बारे में पता लगा सकते हो कि लड़की आखिर चाहती क्या है। जिस topic पर लड़की बोलना चाहती है आप उसी में उससे बात करो। उसे आप ये पूछ सकते हो कि आप लास्ट टाइम कब रोई थी, कब सबसे बड़ा दुख का समय आपका कौन सा गया या खुशी का समय कौन सा गया। लड़कियों के लाइफ में होता है कभी कभार कि लड़कियां एक टाइम में बहुत ज़्यादा रोती है तो उस टाइम पे वो चाहती है कि कोई उसके साथ हो। हाँ, तो इस टाइम पे आप बोलोगे कि आप बोल सकते हो कि मैं अगर साथ मैं अपने फ्रेंड्स के साथ बहुत ही अच्छे से रहता हूँ, अगर आप मेरे साथ होती तो आप मैं आपको संभालता था। मेन डिपेंड करता है कि लड़की आपके बातों पर क्या रिप्लाई देती है, उसके रिप्लाई से आप बातों का सिलसिला आगे बढ़ा सकते हो। जैसे आप बता सकते हो कि what do you think about your life, आपके लाइफ में क्या करना चाहते हो, आपका लाइफ कैसा है। इसमें एक साइकोलॉजिकल क्वेश्चन है, वो अपने लाइफ के बारे में थोड़ा सोचेगी और उसमें उसका मेंटली वो प्रिपेयर करेगी ये बंदा अगर मेरे साथ होता तो मैं अपने लाइफ कैसा होता, ये बंदा जब पूछ रहा है तो क्यों पूछ रहा है, तो उसके दिमाग में अलग से एक आपके लिए एक अलग जगह बन जाएगा। जैसे बहुत सारे लोग पूछते हैं कि what is your favourite colour, है ना। ज़्यादातर लड़कियों को मैंने देखा है कि पर्पल कलर उनको पसंद होता है। जैसे मैं बहुत बार चैटिंग करता हूँ तो मैं सीधे सीधे पूछता हूँ हाय डियर, उनका रिप्लाई आता है हाय। मैं उसके बाद पूछता हूँ how are you, तो उनका रिप्लाई आता है फाइन, आप कैसे हो, तो मैं भी बोलता हूँ चलो मैं भी ठीक हूँ। तो उसके बाद मैं पूछता हूँ क्या करते हो, है ना। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे जॉब वर्कर्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए अगर लड़की ने बताया कि मैं ये स्कूल में पढ़ता हूँ, तो आप उसको बोल सकते हो हाँ ये स्कूल ये स्कूल में तो मेरी सिस्टर भी पढ़ती है, या मैं इसी स्कूल से पढ़ के आया हूँ, मैं बहुत ही अच्छा स्टूडेंट था, है ना। अगर आपको नोट्स की ज़रूरत हो या किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो मुझसे बात कर सकते हो। वहाँ के टीचर मेरे पूरे पहचान के सही मुझे जानते हैं, आपने मेरे बारे में सुना होगा। झूठ भी बोल दो तो भी चलेगा, लड़की थोड़ी ना जाके चेक करने वाली है कि आप उसमें पढ़ रहे हो या नहीं, है ना। तो इससे आपको बातों का सिलसिला इनके आपसे लिंक जुड़ जाएगा, लड़की आपसे बात करना चाहेगी। तो आपको वही करना है कि लड़की के रिप्लाई का इंतज़ार करो, लड़की को अच्छे से रिप्लाई करो, इससे आपका प्यार का सिलसिला भी बढ़ सकता है और आपका आगे आगे क्या बात करना है इसको आपको आइडिया आ सकता है। उसके बाद पूछो what is your favourite super hero, सबका होता है शक्तिमान, शक्तिमान, सुपरमैन सबका होता है। लड़कियों के लाइफ में भी हो सकता होगा गोकू, गोहान। बहुत सारी लड़कियां कार्टून देखती है तो कार्टून सुपर हीरो के नामों को बता सकती है।
आ, उसके बाद एक फ़नी क्वेश्चन है, आप ये topic पूछ सकते हो, क्या आप दिन में दो बार ब्रश करती हो? मैं बहुत बार इस topic को बोल चुका हूँ। लड़कियाँ तो बोलती तुम तो ब्रश करते ही नहीं हो, मैं भी बोलता हाँ मैं सिर्फ संडे को ब्रश करता हूँ, मैं ऐसे बात करता हूँ। तो हमारा एक खुशनुमा माहौल या हैप्पीनेस का एक माहौल रेडी हो जाता है। उसके बाद what is your life you, what you think, what is your best at. आपको क्या लगता है कि आप किसमें बेस्ट हो, आप कौन सा काम सबसे अच्छे से कर सकते हो या लोगों के लिए आप क्या भला कर सकते हो। उसके बाद आप पूछ सकते हो do you think you are a good talker या गुड लिसनर। उससे पूछ सकते हो कि आप बातें ज़्यादा करना पसंद करते हो या सुनना ज़्यादा पसंद कर सकते करते हो, है ना। What is your perfect guy to you, तुम्हारे लिए अच्छा लड़का कौन सा है, तुम किस टाइप के लड़के को पसंद करती हो। What is the thing in people that you hate the most, आप लड़कों में या लोगों में कौन सा चीज़ है जो सबसे ज़्यादा नफरत करते हो। ये सिर्फ पूछना है, इसको सीरियसली नहीं लेना है। अगर लड़की लड़की आपको कुछ भी जवाब दे सकती है, आपको उसके रिप्लाई को लेकर आपको सीधे खुद को तैयार करना है, खुद को रेडी करना है, खुद को बदलना नहीं है। हो सकता है कि आपको जो पसंद हो वो लड़की को पसंद ना हो, है ना। लड़की को जो पसंद है आप उसी के बारे में बात करो ना, आपको जो पसंद नहीं है इससे क्या मैटर करता है। What do you think in people hate most. उसके बाद है do you have a best friend. आप उनसे पूछते तो क्या आपका कोई बेस्ट फ्रेंड है? अगर उसने कहा हाँ, तो क्या वो लड़की है? इफ़ क्या वो अच्छी दिखती है? हमेशा याद रखना, लड़कियों के ग्रुप में एक लड़की ऐसी होती है जो सबसे ज़्यादा खूबसूरत होती है। आप अगर वो खूबसूरत लड़की को भी बोलोगे कि आपके ग्रुप में सबसे खूबसूरत लड़की कौन है, तो वो खुद को ही समझे कि I am the I am खूबसूरत, I am beautiful, है ना। तो आपको अपने फ्रेंड का नाम बताएगी ये सबसे खूबसूरत है या नहीं भी बताएंगी, तो इसे पता चल सकता है कि लड़की क्या चाहती है। तो अब उसके बाद पूछो ठीक है आपका फ्रेंड खूबसूरत है, उसका नाम बताओ, मैं भी उससे फ्रेंडशिप करना चाहता हूँ। उसके बाद बोलो कि आपके, उसके बाद आप पूछो कि आपके फ्रेंड लिस्ट में ये बंदा कौन है, बंदा कौन है जो आपसे हमेशा बातें करता रहता है, या आप बोलो ये सबसे ज़्यादा लाइक्स इसके है, ये कोई किंग कॉन्ग या डायनासोर तो नहीं है जो आपको हमेशा डराते रहता है, हमेशा एक्टिव ही दिखता है आपके वॉल पे। उसके बाद बोलो कि जैसे कि म्यूज़िकल थीम है, उसके बाद बोलो कि अगर आ, आपके लाइफ को एक ही सॉन्ग में गाया जाए, है ना, एक अच्छा सा क्वेश्चन है ये कि आपके लाइफ को एक ही गाने से गाने के साथ अगर डेडिकेट किया जाए तो अपने लाइफ को कौन से गाने को डेडिकेट करोगे। उसके बाद बोले कि क्या आप आपको डांस आता है, क्या आपने डांस सीखा है? मैं हम मैं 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 हमेशा बोलता हूँ कि हाँ मैं डांस टीचर रह चुका हूँ, दो महीने पहले मैं डांस सिखाता था।
मैं डांस के बारे में ऑनलाइन भी चेक करता हूँ तो उसमें बहुत सारे डांस के फॉर्म्स रहते हैं, मैं उस फॉर्म से भी मैं बात करता हूँ आपको कौन सा डांस पसंद है, hip hop, classical, something something चलता रहता है। उसके बाद आप उससे पूछो कि आपको गुड गाइस पसंद है कि आपको अच्छे लड़के पसंद है या गंदे लड़के पसंद है। उसके बाद पूछो आपका बाइसेप्स क्या है, क्या आपको पार्टी पसंद है। हमेशा याद रखना लड़के बोले हाँ, तो उनको बोलो आपको कितने पार्टी करती हो, पार्टी किन के साथ करती हो। ये बातचीत का अलग सिलसिला तैयार हो जाएगा, आप बहुत सारी बातें कर सकते हो। और बहुत सारे, और याद रखना लड़की जिसके साथ बहुत सारी बातें करती है तो ऑब्वियसली उसी उसी के साथ उसी को अपना साथी बनाना चाहती है कि ये बंदा कम से कम मेरी बातों को सुनता तो है। आप भी जानते होंगे कि लड़कियों को बातें करना बहुत पसंद होता है, तो आपके पास अगर अलग-अलग टॉपिक्स है तो आप अलग-अलग टॉपिक से अलग-अलग टाइप से बात और ज़्यादा टाइम तक बात कर सकते हो। इससे क्या होगा, लड़की आपके साथ ज़्यादा कंफर्टेबल फील करेगी और आपके साथ ही टिकी रहेगी। उसके बाद उससे पूछो कि तुम्हारे, तुम्हारा कोई सीक्रेट है, कितने सीक्रेट है, काउंट करो, एक दो तीन चार पाँच छः, मुझे बताओ ये कौन सा सीक्रेट है, मैंने तो तुम्हें बताया। उसके बाद उसके बाद बोलो कि तुम्हें पता है कि माचिस कैसे जलाते हैं। ये छोटा सा क्वेश्चन है, आप किसी से पूछ सकते हो, माचिस कैसे जला आप उससे पूछ सकते हो। उसके बाद बोलो do you think replied are the heartless the ugly cute. तुम्हें पता है कि हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ अच्छा या, या गलतियाँ छुपी हुई रहती है। उसके बाद उससे पूछो क्या क्या तुमने कभी किसी लड़के को कनपट मारा है या स्लैप किया है, स्लैप मारना है कनपट मारा है। और लड़की ने बोला बोला नहीं मैं तुम्हें मारने वाली हूँ, मेरे पास तो बहुत बार ऐसा बोला है कि लड़की कि तुम सामने हो मैं तुम्हें स्लैप मारना चाहती हूँ। तो मैं बोलता हूँ देखो मुझे स्लैप तो पसंद नहीं है, मुझे जो पसंद नहीं है वही करना मेरे साथ, है ना। बातों का अलग सिलसिला तैयार हो जाता है। उसके बाद उसके बाद बोलो कि तुम अपने लाइफ से क्या चाहती हो, क्या अचीव करना चाहती हो। उसके बाद बोलो क्या तुम्हें कौन सा खेल पसंद है, स्पोर्ट कौन सा पसंद है, कौन सा खेल पसंद है तुम्हें। उसके बाद बोलो कि फुटबॉल का गेम देखा है तुमने, उसमें दस लड़के एक बॉल के पीछे पड़े रहते हैं। हमारे कॉलेज में भी एक लड़की थी, दस लड़के उसको लाइन मारते थे, है ना। तो लड़की भी चाहेगी कोई उसको लाइन मारे या कोई उससे बात करने की कोशिश करे, ये लड़कियों को बहुत पसंद होता है। उसके बाद बोलो कि आ, समर के समर में या ठंडी में कौन सा आउटफिट यानी कौन सा ड्रेस आपको पसंद है, कौन सा ड्रेस पहनना चाहिए। उसके बाद उस उसके बाद उसको पूछो कि आ, बच्चे तुम्हें बच्चे कैसे लगते हैं, बच्चे कैसे होते हैं। उसके बाद बात पूछो कि अगर तुम्हें पता चले कि तुम एक साल एक महीने बाद मरने वाली हो तो तुम क्या करोगी। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर लड़की से लड़की से ये बात पूछो तो हर लड़की चाहती है कि मैं लाइफ में बहुत इंजॉय करूँ, बहुत कुछ करूँ, क्योंकि लड़कियों का इंजॉय करने का टाइम बहुत शॉर्ट होता है।
तो आप उनसे ये भी ये भी सवाल पूछ सकते हो। तो उनके बाद पूछो कि क्या आप लोगों का हेल्प करने में विश्वास करती हो, क्या आप मानते हो क्या आप जिसका हेल्प करोगे वो भी आपका हेल्प करेगा। उसके बाद उसके बाद आपको, आप उससे पूछो कि what do you think is the most beautiful thing, सबसे अच्छा क्या है, किसिंग, हगिंग या और कुछ। ये सवाल आपको बहुत ही बाद में पूछना चाहिए, जब लड़की लड़की आपका बेस्ट फ्रेंड बन चुकी हो तो उसके बाद ही उससे ऐसी ऐसे सवाल करो, ऐसे बात करो। उसके बाद बोलो क्या आप भूतों पर विश्वास करती हो, क्या आप उनसे डरती हो। उसके बाद बोलो कि आप किससे ज़्यादा डरती हो, ज़ॉम्बीज से डरती हो, वैम्पायर से डरती हो, स्पिरिट से डरती हो, वेयरवुल्फ से डरती हो या व्हाट, किससे डरती हो आप। उसके बाद बोलो कि आपको कौन सा प्लेस पसंद है जहां आप अपना लाइफ वहाँ पर खुशी से स्पेंड करना चाहती हो, आप वहीं पर रहना चाहती हो। तो उसके बाद लड़की अगर आपने बोले कि मैं शिमला में रहना चाहती हूँ या मैं ऑस्ट्रेलिया में रहना चाहती हूँ या मुझे सिंगापुर बहुत पसंद है, जो ही जो भी स्टेट बोलो आप भी बोलो कि मेरा भी सपना था कि मैं मेरा एक बिज़नेस हो और मैं अपने फैमिली के साथ वही रहूँ। और उसे पूछ सकते हो कि आपको क्या लगता है कि सबसे सेफ प्लेस कौन सा है। समझ लो आज तुम्हारी शादी हो गई और तुम्हारे बच्चे हैं, तो तुम्हें क्या लगता है तुम्हें कौन से सिटी में रहना चाहिए, कौन से एरिया में रहना चाहिए, कौन से देश में रहना चाहिए, आप ये सवाल पूछ सकते हो। तो उसके बाद उसके बाद उसके बाद रैंडमली कुछ क्वेश्चंस है, उसमें यानी कि हाँ या ना में जवाब दो, क्योंकि लड़कियों को सबसे पहले शॉर्ट छोटे मोटे सवाल पूछना चाहिए जिसका जवाब वो हाँ या ना में, उनके ज़्यादा उनको लिखना ना पड़े, क्योंकि आप जानते हो कि लड़कियों से बहुत सारे लड़के एक ही टाइम में एक ही टाइम में चैट करते हैं। तो आप अगर शॉर्ट क्वेश्चन से हाँ या जवाब हाँ या ना में जवाब मांगोगी या दो ऑप्शन दोगी तो लड़की आपको कोई भी एक ऑप्शन देगा। समझ लो आपसे दस दस बातें उसने कर ली तो बाकी लोगों से बात बंद बंद करके इंटरेस्टिंग topic आपसे बात करना शुरू कर देगी। तो आप स्टार्टिंग में ऐसे टॉपिक्स का इस्तेमाल कर सकती हो, जैसे कि आप उससे पूछो कि तुम्हें म्यूजिशियंस ज़्यादा अच्छे लगते हैं, यानी गाना गाना पसंद है या म्यूज़िक बनाना पसंद है या लिखना पसंद है, है ना। उसके बाद उसको बोलो कि तुम्हें टाइगर टाइगर पसंद है या चीता पसंद है। उसके बाद पूछो तुम्हें तुम्हें टी पसंद है या कॉफ़ी पसंद है, तुम्हें रॉक म्यूज़िक पसंद है या क्लब म्यूज़िक पसंद है। इस ये ऐसे क्वेश्चंस में लड़की कुछ ना कुछ आपको रिप्लाई देगी। बहुत सारे बहुत सारे बहुत समय होता है कि लड़की रिप्लाई नहीं करती। प्रॉब्लम ये होता है कि उनसे उनसे अलग अलग लोग अलग अलग टॉपिक्स पे अलग अलग टाइप से बात कर करते हैं, तो लड़की कंफ्यूज होती हो जाती है, अरे यार इससे मैं बात क्या करूँ, इसको मैं रिप्लाई क्या दूँ। और याद रखना लड़की सही रिप्लाई देती है और इसमें सोच समझ कर ही बात करती है। जब आप दो ऑप्शन दोगे या तीन ऑप्शन दोगे तो वो कोई भी एक ऑप्शन चुन लेगी और झट से आपको रिप्लाई दे देगी। तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगा कि लड़की आपसे बात क्यों नहीं कर रही है, है ना। बहुत सारे बहुत बार देखा गया है कि लड़की बात नहीं करती, रिप्लाई नहीं करती। तो आप इस टाइप के कोई सवाल करो, देखना लड़की ज़रूर रिप्लाई करेगी। उसके बाद उससे पूछो तुम्हें उस उसके बाद उससे पूछो कि आपको बाइकिंग में बाइकिंग में कार में लॉन्ग ड्राइव पसंद है या वॉक करना पसंद है, आपको सनसेट पसंद है या सनराइज़ पसंद है, आपको लेक पसंद है या रिवर पसंद है, आप आप क्या चॉइस करोगी, पैसा या प्यार, आपको क्या पसंद है, चॉकलेट आइसक्रीम या बटर स्कॉच, है ना। तो इस टाइप के सवाल आप पूछ सकते हो। उसके बाद उसके लाइफ को लेकर कोई सवाल आप सवाल के टॉपिक्स है तो आप इस टॉपिक से उससे बात कर सकते हो। जैसे what do you think about fashion, आप फैशन के बारे में क्या सोचती हो। What do you think about kids, आप बच्चों के बारे में क्या सोचती हो। तो इस तरह से जैसे भी जैसे कि सवाल है तो, तो आप इस तरह से बात कर सकते हो। और एंडली आप उससे ये भी बात कर सकते हो कि आ, तुम्हारा लाइफ कैसा है, हैप्पी या सैड, मैं तुम्हारे लाइफ में आने से आने से तुम तुम्हारा लाइफ हैप्पी होगा या सैड होगा। इस साइड से बात कर, करने से क्या होगा, लड़की में अपनापन पैदा होगा, जिस लड़की खुद आपके रिप्लाई का इंतज़ार करेगी और आपसे बात करने की कोशिश करेगी। हो सकता है लड़की आपसे कहे आपका नंबर दे दो, हम नंबर में बात करेंगे, या आपका व्हाट्सअप नंबर मिल सकता है क्या, ठीक है।